Hello friends, welcome to my channel. आज हम बिना गैस जलाए हुए बहुत ही टेस्टी मिठाई बनाएँगे और वो भी सिर्फ तीन चीज़ों से ही। चलिए वीडियो की तरफ। यहाँ पर मैंने एक बड़ा बाउल ले लिया है, उसमें एक कप desicated coconut ले लिया है और मैंने एक ही कप milk powder लिया है। मेरे पास थोड़ा सा कम पड़ गया था, एक दो चम्मच। एक ही कप milk powder लेना है और दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर condensed milk लेंगे। अगर आपके पास condensed milk नहीं है तो आप दूध भी ले सकते हो और उसमें थोड़े से काजू को पीस कर डाल लेना और दूध मिक्स करते हुए बना लेना डो। लेकिन यहाँ पर मेरे पास condensed milk था तो मैं condensed milk डाल ले रही हूँ। यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा करके डालूँगी और ये 200 ग्राम का डब्बा था छोटा वाला, तो इसमें से भी मेरा दो तीन चम्मच बच गया था। तो यहाँ पर मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और अब हम यहाँ पर हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि चम्मच से नहीं हो पाएगा। तो एक डो की तरह हम इसको मिक्स करते हुए मसलते हुए बना लेंगे। यहाँ पर हमारा डो तैयार हो गया है और अब हम इसे दो भाग में डिवाइड कर लेंगे क्योंकि मिठाई को थोड़ा प्लेन नहीं बनाने की बजाय थोड़ा अट्रैक्टिव बनाएँगे, तो इसलिए मैंने इसे दो भाग में डिवाइड कर लिया है। उसके बाद मैंने एक पार्ट को अलग रख दिया है और दूसरे वाले में हम थोड़ा सा chocolate food colour डालेंगे। आप चाहे तो बिना डाले हुए भी इसका रोल बना सकते हो, लेकिन मेरे पास फूड कलर था तो मैं यहाँ पर दो बूंद सिर्फ chocolate food colour डाला है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मसलते हुए मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये मिठाई बहुत जल्दी बन जाती है बिना गैस जलाए हुए ही। यहाँ पर बटर पेपर और मैंने ले लिया है और उसके ऊपर हम अच्छे से इसको रख के बेलन से फैलाएंगे। इसे मैं मसल लेती हूँ एक दो बार और, और इसको थोड़ा सा फैला के अब हम इसे बेलन से अच्छे से चारों तरफ से फैला लेंगे। आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप एक पॉलीथीन लेके उसको हल्का सा घी से ग्रीस करके वो भी ले सकते हो। तो इसको मैं फैला लेती हूँ अच्छे से और ये देखो मैंने इस तरह से फैला लिया है, ज़्यादा मोटा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं है। इसी तरह मैंने चॉकलेट वाला भी एक तरफ बेल के रख लिया था और मैं इसके ऊपर रख दूँगी अब।
अब यहाँ पर थोड़े से मेरे पास चॉकलेट वाले ही choco chips थे तो मैंने वो डाल दिए। आपके पास अगर नहीं है तो रहने दीजिए, लेकिन मेरे पास थे तो मैं डाल दी। बिना choco chips के भी बहुत टेस्टी मिठाई बनके तैयार होती है। अब हम इसको फोल्ड कर देंगे। आप इसको और भी तरीके से बना सकते हो, कोई भी शेप दे के बना सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर इसका रोल बना रही हूँ। इस तरह से मैं इसको अच्छे से फोल्ड कर दे रही हूँ। यहाँ पर मैंने इसको फोल्ड कर दिया है। अब हम दोनों साइड से बंद करके इसे फ्रिज में सेट होने के लिए दो घंटे के लिए रख देंगे। आप बाहर भी रख सकते हो, बाहर में भी ये आराम से सेट हो जाता है, लेकिन मैं फ्रिज में रख देती हूँ इसको सेट होने के लिए। और दो घंटे बाद मैं दिखाती हूँ फिर। ये देखो, दो घंटे के बाद मैंने इसको खोल लिया और हमारा अच्छे से ये मिठाई सेट हो चुकी है। यहाँ पर मैं सिल्वर वर्क लगा लेती हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आप सिल्वर वर्क लगाओ, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा दिखाने के लिए सिल्वर वर्क लगा लेती हूँ। इसको पेपर लगा के अच्छे से मैं इसको सेट कर देती हूँ। और ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई थी बिना किसी मेहनत के ही। अब मैं इसको काट के आपको दिखाती हूँ। देखो कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है और एकदम सॉफ्ट है। ये देखो देखने में भी कितनी अच्छी लग रही है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और साथ में सब्सक्राइब भी करें। और बिना किसी मेहनत के हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई। मैं इसे तोड़कर भी दिखाती हूँ। देखो ये कितनी सॉफ्ट है तोड़ने में भी, बहुत। और आप यही मिठाई बाहर लेने जाओगे मार्केट में तो बहुत कॉस्टली मिलेगी। यहाँ पर हमारी सस्ते में बनकर तैयार हुई। Thank you so much.